दोस्तों, बिहार में अभी सर्वे प्रक्रिया चल रही है। सर्वे प्रक्रिया में आप जानते होंगे कि मुख्य रूप से आप सभी का जो खतियान है वो बिल्कुल नया बनाया जा रहा है। अब इस खतियान को लेकर अपडेट आ रहा है कि खतियान में क्या-क्या जानकारी अपडेट की जा रही है। जैसे जो आपके पूर्वज के नाम से खतियान थे वो तो आपके नाम से हो ही जाएंगे, लेकिन जो पुराने खतियान में आपके खाता नंबर थे, आपके जो भी खेसरा नंबर थे, वो सारी चीज़ें परिवर्तन हो रही है। इसके अलावा भी कई सारे बदलाव आप सभी के खतियान में हो सकते हैं, उसके बारे में अपडेट अभी जारी किया गया है। मैं उसके बारे में पूरी अपडेट आपको बताने जा रहा हूँ। वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आप इसे अंत तक देखिएगा। पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना है। साथ ही साथ इस खतियान को अगर आप चाहते हैं अपने नाम से कराना तो कौन-कौन से दस्तावेज आपको प्रस्तुत करने होंगे उसके बारे में भी मैं अपडेट आपको बताने जा रहा हूँ। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। ऐसे अपडेट के लिए चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी जो भी सर्वे से जुड़ा अपडेट होगा मैं आपको उपलब्ध कराता रहूँगा। मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में इसका playlist का लिंक दिया है, उसको भी जरूर देखिएगा। बहुत सारा डाउट आपको उस सारे playlist वाले वीडियो में भी क्लियर हो जाएगा। फिलहाल स्क्रीन पर चलकर इस खतियान की जो नई अपडेट आ रही है इसके बारे में आपको समझाते हैं।
दोस्तों अभी आप देख पा रहे होंगे एक पेपर कटिंग है, इसके मदद से पूरी अपडेट इसमें बताए गए हैं, जिसमें बताया गया है सर्वे खतियान में खाता धारक का नाम बदलेगा, खेसरा नंबर भी हो जाएगा नया। मतलब क्या है कि खतियान अब जो नई बदलेगी, जैसे जो खतियान पूर्वज के आपके नाम से होंगे, अभी जो जीवित रैयत है उनके नाम से तो ये कराई ही जाएगी। इसके साथ ही जो आपके पुराने खेसरा नंबर जो आपके पूर्वज के नाम से हुआ करता था वो खेसरा नंबर से अब आप खोजने जाएंगे तो डिटेल नहीं मिलेगी, अब नया खेसरा नंबर भी दिए जाएंगे। आइए समझते हैं कि क्या कुछ अपडेट निकल कर आ रही है। यहाँ पर बताया गया है कि जमीन सर्वे के दौरान खतियान में खाता धारक का नाम बदलेगा, इसके साथ ही जो खाता और खेसरा नंबर पूरी तरीके से अब नया हो जाएगा। मतलब जिस समय हम लोग के पूर्वज के नाम से खतियान हुआ करता था उसको तो अब चेंज किया ही जाएगा नए सर्वे के अकॉर्डिंग, उसमें खाता खेसरा भी पूरी तरीके से बदल दी जाएगी। यहाँ पर बताया गया कि पुराने खतियान और खेसरा नंबर बनाए जाने के दौरान जनसंख्या कमी थी, जनसंख्या बढ़ने के साथ ही परिवारों की जो संख्या है वो बढ़ी है। ऐसे में बंटवारे के बाद खाता और खेसरा की संख्या बढ़ोतरी हुई है, इस कारण खाता और खेसरा नंबर में पूरी तरह बदलाव हो जाएगा। अधिकारियों के मुताबिक विशेष जो सर्वेक्षण चल रहे हैं इस पर क्या है कि सॉफ्टवेयर आधारित ये काम चल रही है। इसका मुख्य उद्देश्य ये रहेगा कि आधुनिक तकनीकी की सहायता से जमीन का डिजिटलाइजेशन, ऑनलाइन अधिकार, भू अभिलेखों का संरक्षण है। एक क्लिक में जमीन की पूरी जानकारी उपलब्ध होगी। मतलब क्या है कि देखिए, अब जो भी पुराने हम लोग के खतियान थे पूर्वज का, वो पूरी तरीके से नए डिजिटलाइजेशन के रूप में बनाए जा रहे हैं। इससे फायदा क्या होगा साथियों कि भविष्य में कभी भी किसी भी ज़मीन का अगर डिटेल खोजनी होगी, अभी आप जो इतने परेशान होते हैं कि आपकी कागज़ नहीं मिलती है, तो इस सब चीज़ों को लेकर आप परेशान नहीं होना। जैसे आज के समय में मान लीजिए आपकी आधार कार्ड ही अगर गुम हो जाती है, आपको कोई परेशानी नहीं होती, किसी भी दुकान में जाते दस बीस पचास रुपया लेता है, फटाक से आपकी आधार कार्ड निकाल देते हैं, पैन कार्ड निकाल देते हैं। कारण क्या है कि वो चीज़ें जो है बिल्कुल डिजिटलाइजेशन है, वो ऑनलाइन वो संरक्षण है, वहाँ पर कहीं ना कहीं सॉफ्टवेयर पर रखा हुआ है, कोई भी लोग जहाँ से भी चाहे अपनी पूरी डिटेल देख सकते हैं। तो सेम इसी अनुसार हम लोग का जो भी ज़मीन है वो पूरी तरीके से डिजिटलाइजेशन हो जाएगी, इसमें कोई परेशानी नहीं होगी, एक क्लिक में पूरी विवरण जो है आप देख पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया है पटना के एक हज़ार से भी अधिक राजस्व ग्रामों में जो ग्राम सभा है इसका आयोजन किया गया है। अब इन ग्रामों में लोगों से आवेदन मांगा जा रहा है। आम लोगों को बस इस सर्वे में कोई ज़्यादा परेशानी की चीज़ नहीं है। उनको बोला जाता है कि प्रपत्र टू और प्रपत्र थ्री वन आपको भरकर ऑफलाइन माध्यम से जो सर्वे कर्मी हैं उनके पास आप जमा करें, या आपके पास अगर नॉलेज है तो आप ऑनलाइन माध्यम से भी आप फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद जो भी सर्वे टीम होती है उनका काम होता है कि वो लोग जो है इसे ऑनलाइन करेंगे। आपको अगर करने आता तो आप खुद ही करिए, नहीं तो आप जो ऑफलाइन भरते हैं वो सारी चीज़ें जाती है, तो जो कर्मी होती है वो अपने स्तर से इसे ऑनलाइन करती है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी यहाँ पर ये आ, कुछ दस्तावेज है जो बताया गया है कि ये अनिवार्य है, ये आपको देने की आवश्यकता होगी। जैसे अपनी ज़मीन का रकबा, चौहद्दी, खेसरा की जानकारी स्व घोषणा पत्र में देनी होगी। मतलब जो आप स्व घोषणा पत्र भरते हैं, सर्वे के फॉर्म में ही आते हैं, तो उसमें ये सब जानकारी, जैसा आपका जो भी रकबा ज़मीन का है, चौहद्दी यानी अभी वर्तमान में कौन आपके अगल बगल वाले किसान है वो उनकी जानकारी, खेसरा नंबर, ये सब आपको देने की ज़रूरत है। जमाबंदी यानी मलगुजारी रसीद का फोटोकॉपी अगर है तो वो भी आपको देने होंगे, मतलब रसीद जो होते हैं वो देने होंगे। खतियानी का नकल यदि उपलब्ध हो तो आप दे दीजिए, नहीं है तो आप इसे छोड़ सकते हैं। जिनके नाम पर ज़मीन का हस्तांतरण करना, उसको जो मृतक है उसका जो वारिस है उसका प्रमाण पत्र के रूप में आधार कार्ड आदि देना होगा, या ऐसा भी हो सकता है कि आप वंशावली भी आप दे सकते हैं। तो ये सब दस्तावेज है जो मामूली दस्तावेज है, अगर नहीं भी है आपके पास तो आप ये दो फॉर्म को भरकर अभी दीजिए, आपके पास मौका है, आप बीच में कभी भी डॉक्यूमेंट को दे सकते हैं, ये इसको लेकर ज़्यादा परेशान नहीं होना है। बाकी जिन लोगों को अभी भी ऑनलाइन अगर फॉर्म को सबमिट करना है दोस्तों, तो मैंने वीडियो बना दिया है, आप जाइए चैनल पर वीडियो मिल जाएगा, या आप लोगों पे आकर एक प्लेलिस्ट मिलेगा, प्लेलिस्ट पर जब आप क्लिक करेंगे तो पूरी प्लेलिस्ट मैंने बनाया है भूमि सर्वे को लेकर, बिहार ज़मीन सर्वे कैसे कराए, जिस पर क्लिक करें जिसमें देखेंगे ऑलमोस्ट सभी वीडियो आपको बनाए गए हैं। जो आपकी समस्या है उन तमाम समस्या पर मैंने काम किया है, आपके लिए रिसर्च कर कर वीडियो बनाया है, वो सारा वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगा। जैसे वंशावली खुद से बनानी है, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, किस प्रकार बनेगा। अगर आपको अगर आपसे बंटवारा करना है तो बंटवारा नामा जो होता है वो कैसे बनाने खुद से, उसके बारे में बताया। फॉर्म जो भरना है साथियों, ये तीनों फॉर्म कैसे भरना है ये वीडियो आपको मिलेगा, उसको देखकर समझ सकते हैं। और भी कई सारे वीडियो है जिसको आप देखकर अपने सभी डाउट को क्लियर कर सकते हैं। जो डॉक्यूमेंट नहीं है उसको भी आप निकलवा सकते हैं।
दोस्तों अभी आपने देखा, मैंने आपको खतियान के बारे में पूरी जानकारी डिटेल में आपको बताया। उम्मीद करता हूं जानकारी आपने समझा होगा, तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। साथियों यदि आप चाहते हैं अपना बंटवारा बनाना तो कैसे खुद से बना सकते हो, वीडियो यहाँ है, उसे देखिए, हर प्रोसेस उसमें आपको बताई गई है। धन्यवाद, जय हिंद।